हेलो एवरीवन, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं क्लास सेवेंथ की आपकी विज्ञान की worksheet नंबर 26। डेट है आपकी 20 जनवरी 2021। आज की Worksheet का टॉपिक है आपका प्रकाश। आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले पैराग्राफ से कि राम आज अपने परिवार के साथ शाम को पार्क में घूमने गया। पार्क में खेलते खेलते उनको बहुत देर हो गई। अंधेरा होने पर उसके पापा ने अपने फ़ोन की टॉर्च ऑन की, क्योंकि जब अंधेरा हो जाता है तो हमें लाइट की ज़रूरत पड़ती है, प्रकाश की ज़रूरत पड़ती है किसी भी चीज़ को देखने के लिए, रास्ता पार करने के लिए। तो ऐसा ही राम के साथ भी होता है। तो फ़ोन की टॉर्च से आने वाले प्रकाश के किरण पुंज, यानी कि फ़ोन की टॉर्च से जो रोशनी आ रही थी उससे उसको वो ध्यानपूर्वक देखकर राम ने सड़क पर चलते हुए जितने भी स्कूटर थे, कार के अग्र दीपों यानी जो हैंडलैम्प होते हैं, आगे लगे हुए हैंडलैम्प होते हैं होते हैं उसके प्रकाश की किरण पुंज को वो ध्यान से देखता है। और राम ने पाया कि सभी किरण पुंजों में कुछ समानताएं हैं। क्या समानताएं होती हैं? तो सबका जो प्रकाश होता है वो बिल्कुल ऐसी सीधी रेखा में जाता है, ठीक है। तो उसने ये नोटिस किया कि सबका जो प्रकाश है वो एक सीधी रेखा में जा रहा है, ठीक है। तो वो अगले दिन इस बारे में अपनी अध्यापिका से पूछता है। अगले दिन राम ने अपनी अध्यापिका से इसका कारण पूछा तो अध्यापिका ने बताया कि आप सबने छोटे छिद्रों से सूर्य के प्रकाश की किरण पुंज को कमरे में प्रवेश करते हुए देखा होगा। इसी प्रकार रेलगाड़ी से भी प्रकाश किरण पुंज को देखा जा सकता है। आप में से कुछ ने लाइट हाउस या विमान पतन के टावर की सर्च लाइट की किरण पुंज को भी देखा होगा। और इस चीज़ को समझाने के लिए उनकी टीचर ने उनकी क्लास में एक एक्टिविटी करवाई। क्या एक्टिविटी करवाई, ये अनुभव क्या संकेत देते हैं? तो राम की अध्यापिका ने कक्षा में एक गतिविधि की जिसमें उसने एक मोमबत्ती की लौ की और पहले एक सीधे पाइप से और फिर मुड़े हुए पाइप से देखा। तो एक मोम एक मोमबत्ती रखी गई टेबल पर, ठीक है। पहले उसको सीधे पाइप से देखा गया, तो जब सीधे पाइप से देखा जा रहा था तो वो मोमबत्ती बिल्कुल सही दिखाई दे रही थी। लेकिन जब उसे टेढ़े हुए इस तरह के पाइप से देखा जा रहा था, जब वो टेढ़े पाइप से देखा जा रहा था तो यहाँ तक तो उसकी रोशनी सही आ रही थी, लेकिन उसके बाद यहाँ से हम नहीं देख सकते क्योंकि ये जो रेखा है, ठीक है, ये जो शेप है वो मुड़ जाता है इस वजह से। इसके बाद उन्होंने राम को ऐसा करने के लिए कहा। राम मुड़े हुए पाइप से मोमबत्ती की लौ को नहीं देख पाया। तो अध्यापिका ने क्या बताया कि यह गतिविधि दर्शाती है कि प्रकाश सरल रेखा में गमन होता है। कि ये एक्टिविटी हमें बताती है कि जो भी प्रकाश होता है वो हम सरल रेखा में गमन करता है, ठीक है, सरल रेखा में जाता है और उसी से हमें रोशनी प्राप्त होती है। अगर अगर उसकी मतलब इस तरह की अगर शेप्स होती है तो हम कभी भी रोशनी को नहीं देख पाते हैं, ठीक है। अब इससे ही रिलेटेड आपके कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन है आपका कि राम के पापा ने फ़ोन की टॉर्च को ऑन क्यों किया। तो आप इसका आंसर लिखेंगे कि राम के पापा ने फ़ोन की टॉर्च को ऑन की आ, ऑन इसलिए किया क्योंकि अंधेरा होने के कारण टॉर्च ऑन किया। तो यही आप लिख देंगे कि अंधेरा होने के कारण टॉर्च ऑन किया क्योंकि उनको कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। सेकंड है आपका कि प्रकाश डैश रेखा में गमन करता है, तो इसका आंसर आप लिखेंगे सरल। थर्ड क्वेश्चन है, राम ने मोमबत्ती की लौ को देखने के लिए क्या किया? तो उसने पाइप को सीधा करके देखा। क्योंकि क्यों सीधा करके देखा? क्योंकि प्रकाश जो होता है वो सरल रेखा में ही गमन करता है, इसीलिए राम ने मोमबत्ती की लौ को पाइप सीधा करके देखा। ठीक है, ये थी आज की आपकी Worksheet.